नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ मस्त होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो पर हम आपको बेल वर्गीय फसलों में आने वाली समस्याओं के बारे में बताएंगे और उनके निदान के बारे में बताएंगे। तीन ऐसे प्रमुख पॉइंट हैं जिन्हें यदि आप कवर कर लेते हैं तो आपकी जो बेल वर्गीय फसल है बरसात के समय पर बढ़िया चलेगी और आपको उत्पादन भी बढ़िया मिलेगा और लंबे समय तक चलेगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं हूं राकेश साहू, आप देख रहे हैं Agro Jeevan बातें किसान की, आपका अपना चैनल है। इस चैनल पर जो भी जानकारी दी जाती है यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पहली बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मेरे पीछे आप देख सकते हैं ये हमारी बेलवर्गीय फसल है और इसकी जो है फर्स्ट हार्वेस्टिंग आज हुई है। इस पर अगर हम देखें तो बरसात के समय पर सबसे बड़ी समस्याएं क्या आती हैं, अगर हम देखें तो तीन प्रमुख पॉइंट हैं। पहला पॉइंट दोस्तों वृद्धि नियंत्रण, ठीक है। बेलवर्गीय फसलों में खासकर बरसात के समय पर अनिश्चित रूप से वृद्धि होती है, ठीक है। आप देखेंगे ये इतनी बढ़वार इसमें आ जाती है, अभी ये तो बहुत कम समय इसका, इसकी जो ग्रोथ है बहुत ज़्यादा हो जाती है, इस पर पत्ते जो है बहुत ज़्यादा आते हैं। तो सबसे पहली बात तो यही है कि आपको अपनी फसल पर बढ़वार तो लेनी होगी, लेकिन वह निश्चित मात्रा पर लेनी होगी जितनी आपको आवश्यकता है, ठीक है। अगर हद से ज़्यादा ग्रोथ भी अगर होती है तो भी हमारी फसल पर जो है वह जो फसल है वह हार्वेस्टिंग ना देकर अपनी जो एनर्जी है वह अपने पत्तों पर, अपनी शाखाओं पर परिवर्तित करते रहती है और हमें उत्पादन नहीं मिल पाता है। अधिकतर यह देखा गया है कि आपका फसल तो अच्छी बनती है मगर उसमें उत्पादन आपको अच्छा नहीं मिलता है। तो आपको अपनी फसल की जो जो वेजिटेटिव ग्रोथ है, ठीक है, वो जो एनर्जी होती है आपको वह ट्रांसफ़र करनी पड़ेगी। तो उसके लिए आपको सबसे बड़ी बात तो यह है कि आपको पौधे पर स्टोरेज बढ़ाना होगा। स्टोरेज बढ़ाने से क्या मतलब होता है? स्टोरेज बढ़ाने से मतलब ये होता है कि ज़्यादा शाखाएं, ज़्यादा ये करना नहीं होता। एक निश्चित अवस्था पर शाखाएं तो हों हमारी फसल पर, लेकिन उन शाखाओं पर हर इंटरनोड पर, जैसे ये इंटरनोड जैसे हम देख सकते हैं कि हर इंटरनोड पर हमारे फल आने चाहिए। तो वो संभवतः हो पाता है जब हम इसकी कटिंग प्रूनिंग करते रहें समय समय पर। जैसे कि अगर आपको रोग कंट्रोल करना है तो नीचे की जो पत्ती आप देख सकते हैं, हमने ये हमारे पीछे आप देख सकते हैं ये हमारे पत्ते इसके तोड़वाए हुए हैं। तो नीचे के जो पत्ते हैं आपको तोड़वाने पड़ेंगे, ठीक है। जो पुराने पत्ते होते हैं, जो बड़े आकार के पत्ते होते हैं, जो नीचे होते हैं, उससे फ़ायदा ये होता है कि जो फसल एनर्जी अपनी फलों पर लगाने वाली थी वह पत्तों पर लगाती है। हम पत्ते जब उसके तोड़वाते हैं नीचे वाले, तो हमारी जो फसल है वह एनर्जी हमारे फलों पर ट्रांसफ़र करती है, फूलों पर ट्रांसफ़र करती है। दूसरा इससे फ़ायदा ये होता है कि आपकी फसल पर रोग नहीं आते हैं फंगस संबंधी। जैसा कि पहले वीडियो में आपको बताया था कि हमारी फसल पर पाउडर मिल्ड्यू की समस्या इसमें आ गई थी नीचे की पत्तियों पर। तो नीचे के पत्ता अगर नहीं रहेंगे तो फिर आप देखेंगे आपकी फसल पर पाउडर मिल्ड्यू और डाउन मिल्ड्यू की समस्या आपकी नहीं आती है, ठीक है। इसमें हवा का संचार अगर होते रहता है तो आपकी फसल पर फंगस सहित जितने भी रोग हैं वो नहीं आते हैं। तो आपको इसके प्रूनिंग कटिंग करते रहनी पड़ेगी। बेलवर्गीय फसलों में खासकर लौकी में अगर हम देखें तो इसमें हमें ये क्या करना पड़ता है, ये जो कॉम होती है इसकी ना, इसको तोड़ना पड़ता है।
जब आप बारह से तेरह पत्ते, एक जो नार होती है इसकी, एक नार पर बारह से तेरह पत्ते हो जाएं तो उसके बाद इसकी प्रूनिंग इस तरीके से इसकी कटिंग, जैसे हम थ्री जी कटिंग भी बोलते हैं, तो सिंपल भाषा में आपको बता दूं कि बारह से तेरह पत्ते आपके हो जाते हैं जहां से वह शाखा निकलती है उसके बाद, ठीक है। तो बारह से तेरह पत्तों के बाद उसकी जो है इसकी कटिंग आप कर दें, इसकी कॉम को जो है तोड़ दें, तो वहाँ से वह इसकी जो ग्रोथ है वो रुक जाती है। तो यह जो तरीके हैं आपको अपनाने पड़ेंगे अपनी बेलवर्गीय फसलों पर, तब जाकर कहीं आपकी फसल पर हार्वेस्टिंग अच्छे से आएगी और आपकी फसल लंबे समय तक भी चलेगी, ठीक है। तो ये आपने समझ लिया। इसके बाद अगर हम देखें तो दूसरा पॉइंट हमारा रोग और इंसेक्ट नियंत्रण। बेलवर्गीय फसलों पर अधिकतर पाउडरी मिल्ड्यू और डाउनी मिल्ड्यू, ये दो ही रोग ऐसे हैं जो सबसे ज़्यादा हमें परेशान करते हैं। कभी कभी बैक्टीरियल ब्लाइट भी इसमें आती है। तो पाउडरी मिल्ड्यू और डाउनी मिल्ड्यू के मैं आपको बता दूं कि समय समय पर आपको सिस्टमेटिक फंगिसाइड का इस्तेमाल करना पड़ेगा। सिस्टमेटिक फंगिसाइड में कौन कौन से आप इस्तेमाल कर सकते हैं? इसमें आप एक्रोबेट कंप्लीट का इस्तेमाल कर सकते हैं डाउनी मिल्ड्यू के लिए, इक्वेशन प्रो का इस्तेमाल कर सकते हैं, आपका कस्टोडिया है, कस्टोडिया का इस्तेमाल कर सकते हैं, सी ओ सी है, कोसाइड है, इनका समय समय पर आपको इस्तेमाल इसका करना पड़ेगा। एम स्टार है, एम स्टार टॉप है, इनका भी आपको समय समय पर बारी बारी से आपको समय समय पर इनका इस्तेमाल करना पड़ेगा। जैसे रोको है, रोको से क्या होता है, यह सिस्टमेटिक फंगिसाइड है और यह पाउडर मिल्ड्यू के लिए काफ़ी बेहतर है। और जो गलन संबंधी समस्याएं आती है कभी कभी हमारी फसल पर, जैसे फल गलने लगते हैं, फूल गलने लगते हैं, पत्तियाँ गलने लगती हैं, ज़्यादा जब बारिश हो जाती है, तो उस समय के लिए आपको रोको का इस्तेमाल करना चाहिए। तो इस तरीके से आप मैनेजमेंट करेंगे फंगस का तो आपको जो फंगस है वो कंट्रोल होकर रहेंगे। दूसरा इंसेक्ट, इंसेक्ट में अगर हम बेलवर्गीय फसलों में देखें तो सबसे बड़ी इसमें लौकी में समस्या आ जाती है। लौकी कहें, करेला कहें, गिलकी कहें या फिर आप खीरा कहें, इन पर फल मक्खी की समस्या ज़्यादा आती है। तो फल मक्खी के लिए आपको ट्रैप लगाना होगा। वह जो ट्रैप है फेरोमोन ट्रैप होता है, एक पीले कलर की गिलास होती है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। आपको यह दिखाई देगा कि यहाँ पर जो है मक्खियाँ जो है आपको दिखाई देंगी। हमने दो दिन पहले ही इसको लगाया हुआ है, तो आप देखें इसमें कितनी मक्खियाँ अभी ट्रैप हो चुकी हैं। तो आप इनको कम से कम एकड़ में दस लगाकर चलेंगे तो आपको ये फल मक्खी की समस्या नहीं आती है। अब इसमें एक और समस्या आती है कि फल मक्खी की समस्या के अलावा आपको थ्रिप्स की कभी कभी समस्या आती है, वाइट फ्लाई की समस्या आती है, और भी कुछ समस्याएं ऐसी हैं जो कि माहो वगैरह कभी कभी आ जाती है। तो इसके लिए आपको समय समय पर, जैसे कि इमिडाक्लोप्रिड है, आपका कटाप हाइड्रोक्लोराइड है, यानी कि आपका पदान है, है ना, इनका इस्तेमाल आपको करके चलना पड़ेगा। थायमाथाक्साम है, इनका इस्तेमाल करना पड़ेगा। और इल्लियाँ जो होती हैं, छोटी छोटी इल्लियाँ होती हैं, कभी फलों को भी डैमेज करती हैं वो, तो उनके लिए आपको इमामेक्टिन बेंजोइट है, डेलीगेट है, इनका इस्तेमाल, मार्शल है, इनका इस्तेमाल करके आपको चलना पड़ेगा समय समय पर। कम से कम पाँच से छः दिनों में एक स्प्रे आपको लेना पड़ेगा, चाहे वो फंगिसाइड हो और चाहे वो इंसेक्टिसाइड हो। तो यदि आप इन्हें कंट्रोल करके चलते हैं तो आपकी फसल पर अच्छे से हार्वेस्टिंग आएगी और जो हार्वेस्टिंग रहेगी वो आपकी वो बढ़िया रहेगी, ठीक है। इसके अलावा तीसरे पॉइंट पर हम देखें तो तीसरा सबसे प्रमुख पॉइंट है वो है दोस्तों खरपतवार।
आपकी फसल पर यदि खरपतवार ज़्यादा रहेंगे तो उस पर फंगस की समस्या भी ज़्यादा आएगी, इंसेक्ट की समस्या भी ज़्यादा आएगी, क्योंकि आप जो स्प्रे करते हैं वह अपनी फसल पर करते हैं। ठीक है, आपने ऐसा स्प्रे करना चालू कर दिया, आप नीचे तो करेंगे नहीं, तो आपने जो स्प्रे किया था उससे जो प्रभाव आया पत्तियों पर और वहाँ पर जो फंगस थे, वहाँ पर जो इंसेक्ट थे, वह क्या काम करते हैं, वह यहाँ पर ट्रांसफ़र हो जाते हैं हमारे कहाँ पर, बीच में जो कचरा होता है, नालियों के बीच में कचरा होता है वहाँ पर। जैसे ही दवा का असर खत्म होता है हमारा, और वो जो फंगस है या वो जो इंसेक्ट है वो हमारी पत्तियों पर भी या हमारी फसल पर जो है वो आने लगते हैं। तो आपने देखा होगा कि हमें जो है ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, ज़्यादा स्प्रे करने होते हैं। तो यदि आपको इनसे सबसे बचना है तो फिर आपको खरपतवार नाशी का इस्तेमाल बीच में करना पड़ेगा। जब आपकी फसल छोटी हो, उसकी जड़ें ज़्यादा ना चौड़ी हुई हो, तो आप ग्लाइफोसेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो इकतालीस परसेंट आता है, राउंड अप के नाम से आप मिलता है। उसका स्प्रे आप जो है ऐसा कैप लगाकर आप बीच में कर सकते हैं कि आपकी पत्तियों पर, यानी कि मेन जो फसल है आपकी, उस पर आपका स्प्रे ना जाए। इस तरीके से आपको जुगाड़ बनाकर स्प्रे करना पड़ेगा, तो आप देखेंगे आपकी फसल पर खरपतवार नहीं रहेंगे। दूसरा, यदि आपकी फसल बड़ी हो जाती है तो फिर आपको पैराकोट का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ठीक है, पैराकोट क्या होता है? पैराकोट कॉन्टैक्ट हर्बिसाइड है और जिस पत्ती पर पड़ता है, जिस पौधे पर पड़ता है, तो उसकी जो पत्तियां हैं वो जला देता है और वह जो है सिस्टमेटिक नहीं है, इसलिए अभी जो दूसरी फसल लगी हुई है जहाँ पर यानी स्प्रे नहीं हो पाएगा, वहाँ पर किसी प्रकार का नुकसान उसमें नहीं होता है। तो आप बड़ी जब फसल हो जाए आपकी तो बीच में आप जो है पैराकोट का इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे अच्छा ये है कि आप निंदाई करवाएं और पहले से ही जो है वीट मैनेज करके चलें आप, खरपतवार नियंत्रण करके चलें आप, तो आपकी फसल पर ये सारी समस्याएं नहीं आती हैं। नहीं तो क्या होता है, कंपटीशन होते रहता है हमारी फसल पर, और मल्चिंग अवश्य रूप से लगाएं। ठीक है, मल्चिंग लगाएंगे तो ये समस्याएं आपकी पचहत्तर परसेंट आपकी वैसे ही कंट्रोल हो जाती हैं, क्योंकि इनका जो आपका कंपटीशन है वह डायरेक्ट जो है पौधे से नहीं होता है। हाँ, इंसेक्ट वगैरह इसमें होते हैं, लेकिन आपकी फसल जो है, जो आप न्यूट्रिएंट इसे देते हैं वह अच्छे से इसमें लगता है। आप ये सब कर लेते हैं तो आपकी जो फसल है वह बढ़िया चलती है। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। एक बोनस टिप्स मैं आपको देता हूँ, आपको बरसात के समय पर ज़्यादा नाइट्रोजन का इस्तेमाल आपको नहीं करना चाहिए, बल्कि आपको ऐसे न्यूट्रिएंट प्रबंधन करके चलना पड़ेगा जिससे कि आपकी जो फसल है वह ग्रोथ तो ले, मगर उसकी ब्रांचेस ज़्यादा हो, ना कि उसकी लंबाई ज़्यादा हो। इस तरीके से आपको काम करना पड़ेगा। इसके इंटरनोड जो जितने कम दूरी पर रहेंगे उतना ही आपको ज़्यादा फलन इसमें मिलेगा। ठीक है, इंटरनोड का कंट्रोल कर चलना पड़ेगा। तो आप समय समय पर इसमें क्या काम करें, बावन चौंतीस का स्प्रे आप करते रहें। ऐसे चमत्कार है, लोहा सीन है, जब बढ़वार आपको कंट्रोल करनी है तो इनका इस्तेमाल आप कर सकती हैं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय किसान।